क्या करें हम तो कुछ नहीं कर सकते हैं कुछ करें है भी सही तो अप고 बता है ऐक्शन लिया जाता है ठीक किया कुमन में, जो भी किया ठीक किया है जो आज बोएंगे वो ही एकल को काटेंगे बिस्मिल्ला रमान रहीम, असलाम अलेकूम, मैं हूँ अफाक नजीर नाजरीन इमरान खान से जेल में मुलाकात पर पबंदी लगा दी गई है हकूमत की जाने से जिसका इतलाक दो हफ़तों के लिए है, मीडिया को कवरिज से भी रोक दिया गिया है, डियाला जेल के बाहर, अवामी रद्यामल के आइसके उपर, आईए उनी से जानते हैं इमरान खान से मुलाकात पर पबंदी लगा दी गई है, यह हकूमत की जाने से क्या कहेंगे यह नाइन साफी है, मिलना चाहिए, इनसान अच्छा है, अच्छा किरदार है, उसका तो यह पटवारियों से हम नहीं अच्छा चाहते हैं, हम बेरोजगार हैं, कोई बिलकुल र अच्छा यह जो स्टेप उठाया गया है, गौवर्मेंट की जानीब से, इसको कैसे देखते हैं आब, कौन सा स्टेप से, अच्छा है, बुरा है, नहीं यह बुरा है, सर जी, यह हमारे हाक में बुरा है, अच्छा इनसान था, जो हमारे लिए सोच रहा था, इनसान के है, वो खुद बाच है, अपनी दिन्दिगी के, असलाम अलेकों, अलेकों सलाम, इमरान खान से जेल में मुलाकात पर पबंदी आयद कर दी गई है, हकूमत की जानब से, क्या कह सकते हैं, उनकी मर्दी है, वो तो वैसे ही खिलाफ होए है, उसके क्या कर सकते हैं, इस करके उठा के अंदर डाल देते हैं, हम तो कुछ नहीं कर सकते हैं, असलाम अलेकों, इमरान खान से जेल में मुलाकात पर पबंदी आयद कर दी गई है, क्या कहेंगे, जल्म होए है, अच्छे इस से पहले जुम्हेरात का दिन जो था, वो मुक्तस था मुलाकात के लिए, ब इन साब को मिलते हैं, कौन किसी ने, कौन रुका मुलाकात के लिए, मीडिया को भी कवरिज से रोक दिया गिया है, डियलर जेल के बाएर, बड़ा कुछ करना है, इन्होंने आ आगे हैं इन्होंने बड़ा कुछ करना है, अल्ला इनको हदा देगा, बलकर इन इस तो नबू कुसला करें अब, हकुमत की बंती नहीं है, जैसे लाए गई हैं, फर वो ऐसी होना, मयूस ही होना है, असलाम लेकम जी, वालेकम साम, इमरान खान से जेल में मुलाकात पर पबंदी आइद कर दी गई है, क्या कहेंगे, मिलना चाहिए, मिलने देना चाहिए, पहले जुमेरा लेकिन जमूरियत को मदे नजर रखते हुए ना, ये सब कुछ अकुमत गलत कर रहे है, अच्छा लोयर हैं आप, ये कानूनी वुकत क्या इस फैसले की, कोई ऐसी यह नहीं है, जिसका डंडा उसकी बैंस, जो जबरदस्ती है, और क्या, मीडिया को भी कवरिज से रोग दि भी आगए, होना चाहिए, खूमत से कोई एक्स्पेक्टिक्षन नहीं है, कोई को बेतरी करेंगे, तो आको क्या हो सकती है, तो आको होती तो ये हलाद ना पैदा होते है, उसको भी पूरा पूरा हक मिलना चाहिए, पीटीपल्स पार्टी भी खूमत साजी का हिस्सा है, ले भाई हम तो किसी को भी नी कुछ भी बोलते हैं ना अमरान खान को नौर ना वाद शरीव को हमें कोई भी नी कुछ खाने को देता हम अपनी मेहनत खुद करते हैं अच्छा जो नौ मन्तखब हकुमत आई यह उससे कोई एक्सपेक्टेशन है आपको कुछ भी नी मिला पहले भ इमरान खान से जेल में मुलाकात पर बेशात करती गई है क्या किया तो उसने चुरी किये तो सजात दिए झाँगे थो अधालतों का काम है ने खुना किया है तो जियल में गया ना चौरी किया तो गया हो ऐसे तुने किया आप कैसे देखते हैं इस वसले को देखें अगर अगर हकूमती तो पर देखा जाए ना तो यह गल्द किया अच्छा नहीं किया वो अगर उन्होंने चौरी किया तो वो मुलक से बाहर तो जा सकते ना लेकिन उन्होंने यह डिसाइड नहीं किया कि मैं मुलक से बाहर जाओं उन्होंने अपने मुलक की खातर अपने मुलक की खातर ये कुर्बानी दी है और जो हकूमत है ना वो ठीक नहीं कर रही उनके साथ ये अच्छा नहीं हो रहा देखें उन्होंने मुलक के लिए इतना कुछ किया ना तो आपको हम बता नहीं सकते हैं जितना किया लेकिन ये मरियम नौाज और जो नौाज श्रीफ साहब है इन्होंने अच्छा नहीं किया ये सिर्फ उनकी साथ के हो रहा है साथ के साथ ही हो रहा है जो कुछ भी हो रहा है ये सब प्लैन किया जा रहा है प्लैन के साथ उसको ना ये सब कुछ किया जा रहा है और ये गलत है अच्छ पर भी पबंदी लगा दी गई है अडियाला जिल के बाइब नहीं आपका इस हकूमत के फैसले के ओपर देखें हकूमत के फैसलों में हम अपनी तरफ से तो कुछ भी नहीं कह सकते वह जो भी मामलाद हैं वो खुद देखते हैं इसमें यह कि इतना जरूर कहते हैं कि यह जो वालेकूम इमरांद खान से जेल में मुलागात पर पबंदी आइद कर दी गई है क्या कहेंगे नहीं जी पबंदी तो नहीं लगनी चाहिए वैसे जो भी गिया वो तो इनसान का अपना किरदारा जो भी है तो उसका जो इसका जो सजाद यह नहीं को हक नहीं है देने का इसका जाद सामलेकूम इमरांद खान से जेल में मुलाकात पर पबंदी आइद कर दी गयी है । क्या कहेंगे यह सरसर जयाती है ौहमत की जानेब से फैसला किया गिया बिलकुल यह वक्त एक जैसा नहीं रहता हर किसे पैसा वक आईगा तो जो आज बोएंगे वही एकल को काटेंगे. मीडिया कवरिज पर भी पबंदी आयदा है डियाला जेल के बाइर? तो ये सहाफियों को भी बोलना चाहिए क्योंकि पहले तो सहाफिय इमरान खान के दोर में बड़ा बोल दे थे तो आज आने जितने भी सहाफिय हैं उनको भी ऐसे एकदाम उठाने चाहिए क्योंकि मैंने पहले ही काया कि वक्त एक जैसा नहीं रहता तो ये एकदार हमेशा तबदील होते रहते हैं आज किसी के पास है तो कल किसी के पास है नाजरीन हकूमती फैसले के ओपर अवामी रदे मेल आपने सुना तो इसी के साथ ये था हमारा आज के प्रोग्राम नेक्स मैं फिर हाजर होंगे तब तक के लिए अल्ला आफिस